असलाम अलेकुम मैं हलीमा साथी आप सबको खुशाम दीद कहते हैं पर यूट्यूब चैनल कुईन्स फूर्पर्द अब अब सब खेरियत से होंगे आज की हमारी रेसिपी बहुत ही मददार चीजी सॉसी सी है बैट सॉस पास्थ बनाने जा रहे हैं जो कि सब को बहुत पसानता है बचों को बड़ों को सब को पसानता रहा है तो शुरू करते हैं पिर मफिदसी कि यह हमारे इंग्रिजिंस हैं बेप स्पास्थ आपके तो अब बनाना श्राट करते हैं तीन चम चोली कडार दें इसमें इसके माच ओड़ा होगे से हैं तो हम इसमें डालेंगे यह आधा लेस्टन कटा हुआ अब जाएगे इसमें एक कटा हुआ प्यास यह लेंगे इसमें एक कटा हुआ प्यास अब हम डालेंगे इसमें चिकन है इसमें सब्ती आलागे यह अधा किलो चिकन क्योस्व टूब की शकल में काट लिया है पालरशण सब्सद्रों कोजाएगा virtuous में दॉल्ट अपने 场पने मसाले डालेगे और हमें इसमें और पिया 2 हुलाल मिल्क, नमक, 1 टीस्पून नमक, 1 टीस्पून नमक, 1 टीस्पून साली मिल्क और थोड़ी सी हम इसमें डालेंगे ये वाइप पीपर, अब हम इसमें डालेंगे अपनी मददाशी स्कैचप, ये टूटेबल स्पून हमने कैचप लिए है, चिकन हमारा ये तैयार हो चुका है, इसके नीची हम आप करते हैं, प्लेन को बन और अपना सॉस की त्यारी शुरू करते हैं, ये जारिस में दो चमच और रिके, और ये एक चमच एसल, इसको हमने हलका सा सोते करना ताकि सक्षा पाण खतम हो जाए, यहां पर आप आग हलकी कर लें, अब हम इसमें डालेंगे, ये टू टेबल स्पून, मेदा है, ये जाएगा इसमें, इसको अच्छे से इसमें भूम लें, इसको हमने ब्राउन नहीं करना, इसका कच्छा पन खतम हो जाए, अब हम इसमें डाल देंगे, ये हमारे पास एक भर के ग्लास दूट का है, ये इसमें जाएगा, आइस्ता आइस्ता से यहां पर आपने आंच बिल्कुल हलका कर दिना है ताके आपका इने इसकी गुठली ही आना बने हुआ हुआ है पिस तरह चला गया यह अब मेस में चलाएं तेज के जिए उसकर चलाएंगे कोई लंस ना रहे इसमें ये गाड़ा हो चुका है देखें इसमें अपने ये मसाले डाल देंगे ये औरेगनो ये आदा टीस्पून जाएगा चिली फ्लेक्स इसलिए हम थोड़ी सोर डाल रेते हैं हाफ टीस्पून वाइट पिपर जाएगा अभी हमारे पास मोजरिला चीज और चैडर चीज जो हाफ कप है ये इसमें डाल देते हैं हमारा मज़दार सा सोस ती यार है तो ये इसमें जाएगा अब एक चीज रह गई वह है पास्ता अब इसमें डालेंगे हमारा बॉयल पास्ता यह पाक्केट पास्ता कर लिया था इसमें ये हमने एक चम्मच नमक और चम्मच ही हमने पिन ऐँक Ooh הגl कर लिया है इसमे लीजिए ये तैयार है हमारा और वायट सोस पास्ता ये दिखें ये हो गया है तैयार हमारा वायट सोस पास्ता आप इसका नमक में चीज में नमक फिर थोड़ा कम उपयाँदा। आप चेक कर लें। अ मैं थोडह नमक कम लें, तो नमक आ डार ली-जिए. तो Kr Dollar लीजिए हैं। तो हम इसको d Delaware करते है तो लीजिए तियार है हमारा वाइट सॉस पास्ता, इसकी गार्निशिंग हमने ब्लैक ओलिव से की है, बहुत ही मज़े का लगता है यह, तो रहा नहीं जाया, मैं तो खाने लगी हूँ, मैं तो काफी केचप डाल के उपर खाती हूँ, आप लोग भी अपने घर में से जरूर जरू ट्राइ कीजिए, तो लीजे मैं तब खाने लगी हूँ, फि मैं बताती हूँ कैसा लग रहा है, हम्, बहुत चीजी क्रीमी सा बनाएं, बहुत ही मज़ेगा बनाएं पास्ता यह, मैं उम्मीद करती हूँ आप सब को आज की हमारी रेसिपी पसंद आई होगी, तो हमा जरूर ट्राइ कीजिए, यह भी आपको अच्छी लेगेगी, अगर आपको मारी रेसिपी सबस्ताम दा रही हैं, तो आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और घंटी का बटन देबाना ना भूलिए का वो जरूर देपाईए गा, इजाद दीजिए, सब अल् जरूर आपको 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 जरू